हेलो दोस्तों, welcome back. तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे किस तरह tradetron पर आप वेट एंड ट्रेड वाली स्ट्रेटजीज क्रिएट कर सकते हो। वो option buying strategy भी हो सकती है, ऑप्शन सेलिंग स्ट्रेटजी भी हो सकती है, एनी टाइप ऑफ स्ट्रेटजी जिसमें वेट एंड ट्रेड अप्लाई होता है उसको आप किस तरह से ऑटोमेट कर सकते हो, वो सारा हम इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले स्ट्रेटजी किस तरह से ये होती है, वेट एंड ट्रेड क्या होता है कईयों को नहीं पता होगा। पहले मैं आपको वो समझा देता हूँ किस तरह से इसमें ट्रेड होता है। Wait and trade basically basically एक सिंपल सा मैं आपको एग्जांपल के थ्रू अगर बताऊं, यहाँ पे एक सिंपल सा हमने सेटअप क्रिएट किया है। इसमें क्या होता है, किसी भी पर्टिकुलर टाइमिंग पे आपने किसी भी स्ट्राइक का प्राइस नोट डाउन कर लिया, ओके, एंड उस प्राइस को अब आप देख रहे हो कि अगर वो प्राइस 100 से 120 जाएगा या 100 से 80 आ जाएगा तब मुझे उसमें एंट्री करना है। करंट प्राइस अगर उसका 100 है तब नहीं करना है, मतलब आप वेट कर रहे हो उस प्राइस का या तो ऊपर जाने का या नीचे आने का, then आप उसमें एंटर कर रहे हो एंड उसमें फिर आपका स्टॉप लॉस टारगेट जो भी सिंपल नॉर्मल ट्रेड होता है उस तरह से आप उसमें ट्रेड ले रहे हो। तो ये वेट एंड ट्रेड का फीचर है, इसको tradetron में कैसे हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं, कैसे ऑटोमेट कर सकते हैं उसको देखेंगे। तो यहाँ पे एक सिंपल सा मैंने एक सेटअप क्रिएट किया है, option buying के लिए है ये। इसको आप ऑप्शन सेलिंग में भी कर सकते हो, कैसे करेंगे वो हम आगे देखेंगे। option buying में हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले टाइमिंग एक 940 का मैंने यहाँ पे डिफाइन किया। 940 इसलिए क्योंकि ये option buying का सेटअप है। तो option buying में क्या होता है कि हमें थीटा डीके सबसे ज़्यादा हमारे लिए लॉस वहाँ पे क्रिएट करता है, राइट। तो थीटा डीके जनरली मैं ऑब्जर्व किया हूँ, मैंने ऑप्शन सेलिंग में मेरा ज़्यादा काम होता है, तो थीटा डीके स्टार्टिंग के फर्स्ट हाफ एन आवर में काफ़ी तेज़ी हो तेज़ी से होता है, इसलिए फर्स्ट हाफ एन आवर को अवॉइड करके हम उसके बाद यहाँ पे option buying वाला ट्रेड स्टार्ट करेंगे, राइट। तो 940 पे हम एटीएम कॉल और पुट का जो भी प्राइस चल रहा होगा उस प्राइस को नोट डाउन करेंगे, ओके। एंड उसके बाद जब भी वो प्राइस हमने जैसे कॉल एंड पुट का प्राइस हमने नोट डाउन कर लिया एंड उस प्राइस से जब भी वो एल टी पी ट्वेंटी परसेंट ऊपर चला जाएगा, सपोज हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ प्राइस चल रहा था नाइन फोर्टी पे कॉल एंड पुट का, okay, and at any time हो सकता है दस बजे, हो सकता है साढ़े दस बजे, कभी भी जब वो हंड्रेड रुपीज़ का कॉल या पुट अगर एक सौ बीस को क्रॉस कर जाता है तो हम उस प्राइस उस स्ट्राइक को बाई करेंगे एंड बाई करने के बाद उसमें हम ट्वेंटी परसेंट का स्टॉप लॉस लगा देंगे। जिस भी प्राइस पे बाय हुआ है उससे ट्वेंटी परसेंट का स्टॉप लॉस एंड थर्टी परसेंट का हम उसमें टारगेट लगा देंगे एंड वो ट्रेड हमारा कंटिन्यू रहेगा, उसमें या तो स्टॉप लॉस हिट होगा या तो टारगेट हिट होगा, ठीक है। तो ये सिंपल सा सेटअप है। इसमें मैक्सिमम दो ट्रेड रहेगा, एक ट्रेड कॉल साइड में और एक ट्रेड पुट साइड में, राइट। राइट मतलब अगर कॉल में अगर एंट्री होगी और उसमें या तो स्टॉप लॉस हिट हो गया, टारगेट हिट हो गया, तो उसमें कॉल में दोबारा एंटर नहीं होगा। अगर मार्केट वहाँ से रिवर्स कर गया तो पुट साइड में एक और एंट्री होगी, अगर उसमें भी या तो स्टॉप लॉस हिट होगा या तो टारगेट हिट होगा। अगर ट्रेड आपका चलता रह चलता रह गया तो थ्री फिफ्टीन पे सारी ट्रेड बंद हो जाएगी, वहाँ पे फाइनल एग्जिट हो जाएगा। तो ये सिंपल सा सेटअप है, इसको हम क्रिएट करते हैं tradetron में, ओके। इसके अलावा जो भी नए लोग हैं, आपको अगर ज़्यादा नॉलेज नहीं है tradetron पे कैसे स्ट्रेटजी क्रिएट होती है, तो आप मेरे चैनल पे जाइए, काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं।
live trading के भी वीडियोज़ मिल जाएगी, प्लस स्ट्रेटजी कैसे क्रिएट होता है उसकी भी वीडियोज़ मिल जाएगी। तो सारा आप पहले बेसिक चीज़ों को समझेंगे तो आपको यहाँ पे अच्छे से समझ में आएगा। तो चलते हैं यहाँ पे tradetron platform पे, यहाँ पे क्रिएट स्ट्रेटजी में चलते हैं। ओके, एंड यहाँ पे थोड़ा सा मैं फास्ट क्रिएट करूँगा, तो जो भी इसको देख के क्रिएट करेंगे तो आप वीडियो को पॉज करके उसके बाद कंडीशन क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा मैं फास्ट रखूँगा because अगर वीडियो थोड़ी लेंथ ज़्यादा ना हो जाए उसके लिए। तो सबसे पहले स्ट्रेटजी का हम नाम डाल देते हैं, let's say wait and trade. Okay, उसके बाद इसमें एक्चुअली हमें क्रिएट कैसे करना है पहले मैं आपको वो समझाता हूँ। एक्चुअली सबसे पहले हमें क्या चाहिए, सबसे पहले हमें एटीएम कॉल एंड पुट का रनिंग प्राइस क्या है 940 पे, वो चेक करना पड़ेगा। ओके, अब वो कैसे चेक होगा, उसके लिए क्या है tradetron में ऐसा कोई फीचर है नहीं कि हम उस प्राइस को होल्ड करके रख सकें। जो 940 पे जो प्राइस चल रहा था उसको हम कैप्चर करें, उसके बाद उसमें हम 20% का अप डाउन का कोई फार्मूला लगाएं, तो वैसा फंक्शन है नहीं। उसके लिए हम क्या करेंगे, 940 पे सिंपली एटीएम का जो भी कॉल एंड पुट होगा उसको जस्ट हम बाय करेंगे और तुरंत एग्जिट कर देंगे। मतलब सिंपली उस उसका जो प्राइस होगा उसको नोट डाउन करने के लिए जस्ट हम एक क्विक एंट्री और तुरंत उसको एग्जिट कर देंगे, ताकि हमें उस टाइम क्या प्राइस चल रहा था वो प्राइस मिल जाएगा। उसके बाद उस प्राइस के अकॉर्डिंग हम बाकी की कंडीशन डिफाइन कर लेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, 940 पे जो भी स्ट्रेडल होगा उसमें एक एंट्री करते हैं एंड उसको फिर तुरंत एग्जिट करते हैं। ओके, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सेट नंबर वन, यहाँ पे एंट्री की कंडीशन डालेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे टाइम डाल देते हैं, हमें जैसे 940 पे ट्रेड करना है। टाइमिंग आप चेंज भी कर सकते हो, पहले जो मैंने आपको क्रिएट की है कंडीशन उसके अकॉर्डिंग क्रिएट करके दिखाता हूँ, इसमें आप अपने हिसाब से मॉडिफिकेशंस भी कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहली कंडीशन आ जाएगी time is greater than 940। साथ में एक पोजीशन डिटेल की कीवर्ड लगा देंगे ताकि जो हमारा, इसमें मैं आपको समझाता हूँ ये मैं क्यों यूज़ कर रहा हूँ पोजीशन डिटेल कीवर्ड। यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे एंट्री, यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे क्वांटिटी एंड अंडरलाइन में सेलेक्ट करेंगे banknifty. ठीक है, position detail equal to zero, sorry यहाँ से हम नंबर कॉपी कर लेंगे एंड इस नंबर को कर देंगे जीरो। ओके, अब ये पोजीशन डिटेल मैंने क्यों यूज़ किया, एक्चुअली मैंने पिछली वीडियो में भी आपको काफ़ी बार ये चीज़ मैंने डिस्कस की है। स्ट्रेटजी में क्या होता है, किसी भी सेट में एंट्री हो गई, ठीक है, एंट्री होने के बाद जैसे ही वो सेट में सेट की पोजीशन सारी एग्जिट हो जाती है तो वो वापस से एंट्री की कंडीशंस में चला जाता है। मतलब एंट्री की कंडीशन अगर दोबारा से मैच हो गई तो दोबारा से एंट्री हो जाएगी, राइट। तो वो दोबारा से एंट्री ना हो उसके लिए हमने यहाँ पे पोजीशन डिटेल कीवर्ड का यूज किया है। ये पोजीशन डिटेल चेक कर रहा है कि एंट्री पूरी स्ट्रेटजी की जो एंट्री कंडीशन है उसका पोजीशन अभी जीरो है, मतलब कोई भी और एंट्री नहीं हुई है तो हमारी एंट्री होगी, अदर कोई एंट्री हो चुकी है तो दोबारा एंट्री नहीं होगी। तो सिंपल सी कंडीशन हमने दो कंडीशन डाल दी है, greater than 940 and position detail zero. Now let's set position share. So हम कॉल एंड पुट को यहाँ पे बाय करेंगे। सबसे पहले कॉल को ऐड करते हैं, ठीक है, यहाँ पे हम करंट वीक सेलेक्ट कर लेंगे, लॉट एक कर लेते हैं यहाँ पे। और स्ट्राइक में हम एफ एक्स फार्मूला लगा के यहाँ पे हम, क्योंकि हमें स्पॉट प्राइस के अकॉर्डिंग ट्रेड करना है तो यहाँ पे फार्मूला लगाना पड़ता है। तो L T P base hundred, actually ये सब बेसिक चीज़ें हैं, अगर आपको नहीं पता है, पुरानी वीडियोज़ देखेंगे स्ट्रेटजी क्रिएशन की मेरी तो आपको ये समझ में आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हमने banknifty का जो भी प्राइस है उसको हंड्रेड से राउंड ऑफ कर दिया, तो हमें करंट एटीएम स्ट्राइक मिल जाएगा यहाँ से। तो इसको हमने ऐड किया। सेम इसी तरह पुट को ऐड कर लेते हैं यहाँ पे। यहाँ पे हम करंट वीक सेलेक्ट करेंगे एंड इसको भी ऐड कर देंगे। ओके, तो यहाँ पे हमारी पोजीशन ऐड हो चुकी है एटीएम का कॉल एंड एटीएम का पुट। ओके, तो जैसे ही 940 होगा ये हमारी पोजीशन एंटर हो जाएगी। अब इस पोजीशन को हमें सेम टाइम पे एग्जिट ही करना है, जैसे एंट्री हुई उसी टाइम पे एकदम क्विक एग्जिट करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे एग्जिट की कंडीशन ऐड करते हैं। एग्जिट की कंडीशन ऐड करने के लिए यहाँ पे एक न्यू सेट ऐड करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पे एग्जिट वाला ऑप्शन इनेबल हो गया है। तो एग्जिट कंडीशन में हम क्या डालेंगे, सपोज 940 पे हमारी एंट्री हो रही है तो हम टाइमिंग यहाँ पे फिर से 940 ही डाल देंगे। तो जैसे ही एंट्री हुई वैसे ही हमारा एग्जिट भी हो जाएगा। ओके, तो 940 का हमने एग्जिट टाइम सेट कर दिया है। तो 940 पे एंट्री हुई, ठीक है, और एग्जिट कंडीशन में फिर से चेक हो जाएगा कि 940 मतलब ऑलरेडी हो चुका है। तो जैसे ही एंट्री होगा उसके बाद हमारी पोजीशन एग्जिट हो जाएगी। और एग्जिट होने के बाद दोबारा एंट्री नहीं होगी because हमने यहाँ पे position detail equal to zero कर रखा है। तो एक बार एंट्री होने के बाद position detail equal to zero नहीं रहेगा, वहाँ पे कुछ ना कुछ वैल्यू आ जाएगी, इसलिए दोबारा एंट्री नहीं होगी। तो ये तो हो गया, हमें यहाँ से प्राइस मिल गया एटीएम कॉल और पुट का क्या प्राइस था 940 पे, राइट, because हमें यहाँ पे एंट्री प्राइस जो भी इस पोजीशन में होगा उसके अकॉर्डिंग हमें प्राइस मिल चुका है। अब हम देखेंगे कि जो हमारा एंट्री प्राइस था 940 पे, उससे जब भी 20% प्राइस ऊपर जा रहा है तब हमें उसको बाय करना है अगेन, राइट। तो सेट नंबर टू के थ्रू अब हम पहले कॉल के लिए देखते हैं, कॉल के लिए पहले हम कंडीशन डिफाइन करते हैं। ओके, तो यहाँ पे एंट्री कंडीशन ऐड करेंगे कॉल के लिए। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले टाइमिंग से। यहाँ भी हम टाइमिंग डाल देंगे, timing greater than 940। Okay, second condition अब हमें देखना है कि जो कॉल कॉल जो हमने ट्रेड लिया था 940 पे, उसका जो लास्ट ट्रेडेड प्राइस है वो अपने एंट्री प्राइस से 20% ऊपर जा, जाना चाहिए, तभी हमें एंटर करना है, राइट। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे एल टी पी कीवर्ड से, और इंस्ट्रूमेंट में हाँ यहाँ पे हम ट्रेडेड इंस्ट्रूमेंट सेलेक्ट करेंगे because जो कॉल का जो हम प्राइस हम चेक कर रहे हैं, जिस कॉल स्ट्राइक को हम चेक कर रहे हैं वो ऑलरेडी हमारा एक बार ट्रेड हो चुका है 940 पे, उसी को हमें चेक करना है। तो last traded price of traded instrument name and यहाँ पे अब हम ये सारी वैल्यू फिल करेंगे। Condition type entry, okay, underlying यहाँ पे आप banknifty सेलेक्ट करेंगे।
And set number one, condition number one and leg number one. Okay, ये हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमें, हमने जो कॉल में एंट्री की है उसका हमें लास्ट ट्रेडेड प्राइस यहाँ पे मिल जाए। और जो कॉल हमने एंट्री किया वो सेट नंबर वन में किया है, एंट्री की कंडीशन नंबर वन थी वो, और लेग नंबर वन हमारा कॉल के लिए था, इसलिए हमने यहाँ पे वन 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 डाला है। ओके, अब इसको हम चेक करेंगे if this L T P is greater than, और यहाँ पे फिर से हम ट्रेडेड इंस्ट्रूमेंट कीवर्ड का यूज करेंगे जिसके थ्रू हमें उसका प्राइस मिल जाएगा, कितने, किस प्राइस पे हमारी एंट्री हुई थी, राइट। तो कंडीशन टाइप एंट्री फील्ड में यहाँ पे प्राइस को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे banknifty को, एंड यहाँ पे set number one, condition number one, leg number one. Okay, तो इस कीवर्ड के थ्रू हमें एंट्री प्राइस मिल रहा है कॉल का, जो हमने कॉल एंटर किया था नाइन फोर्टी पे। Okay, now what we have to check, we are checking L T P is greater than our entry price into twenty percent, right? We are checking twenty percent if it's greater than or not. So simply we will multiply this, uh, by one by one, one point two, right? So अब यहाँ पे क्या होगा, uh, हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं last traded price is greater than entry price into one point two. Suppose हमारा जो एंट्री प्राइस था वो हंड्रेड पे था, कॉल का एंट्री प्राइस हंड्रेड था। ओके, इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया वन पॉइंट टू से। ओके, तो ये वन ट्वेंटी यानी ट्वेंटी परसेंट हो गया। तो हम चेक कर रहे हैं if last, last traded price is greater than, uh, entry price into one point two. Okay, तो ये दो कंडीशन हो चुकी है। थर्ड कंडीशन इसमें एक और ऐड करेंगे। एक्चुअली हमें ये भी देखना है, एक्चुअली अगर आपको मैं कंडीशन दिखाऊं तो यहाँ पे है maximum two trades per day, मतलब कॉल की साइड में एक ट्रेड और पुट की साइड में एक ट्रेड। तो, अ, यहाँ पे हमें ये भी डिफाइन करना पड़ेगा कि कॉल की साइड में हमारा एक ही ट्रेड होना चाहिए, दोबारा नहीं होना चाहिए। अगर सपोज यहाँ पे एंट्री होगी एंड वो एग्जिट हो गया, उसके बाद दोबारा एंटर ना हो, उसके लिए हम यहाँ पे फिर से पोजीशन डिटेल कीवर्ड का यूज करेंगे। और यहाँ पे अब हमें फिर से एंट्री सेलेक्ट करना है कंडीशन टाइप में, और ट्रांजैक्शन टाइप में अब हम यहाँ पे एक्चुअली हम बाइंग कर रहे हैं तो हम बाइंग यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, और इसमें हम कॉल बाइंग का जो भी पोजीशन, जो भी क्वांटिटी है वो चेक करेंगे एक्चुअली में। तो यहाँ पे हम कॉल को सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे क्वांटिटी सेलेक्ट कर लेंगे और अंडरलाइंग में banknifty सेलेक्ट करेंगे। ओके, तो एक्चुअली ये पोजीशन डिटेल में हम क्या चेक कर रहे हैं कि पूरी स्ट्रेटजी में कॉल जो हम बाय कर रहे हैं वो उसका क्वांटिटी जो है ट्वेंटी फाइव होना चाहिए। अब क्योंकि ये सेट नंबर टू चल रहा है, राइट, तो एक बार हमारा कॉल ऑलरेडी बाय हो चुका है सेट नंबर वन में। ओके, तो पोजीशन डिटेल कीवर्ड अगर हम ये वाला यूज करते हैं call buying of all the entries of this strategy, तो यहाँ पे पोजीशन डिटेल इक्वल टू हमारा ट्वेंटी फाइव क्वांटिटी ऑलरेडी हम बाय कर चुके हैं, तो यहाँ पे हम, अ, ट्वेंटी फाइव यहाँ पे हम, अ, वैल्यू डाल देंगे, ठीक है। और यहाँ पे मल्टीप्लायर का यूज कर लेंगे, because अगर आप मल्टीपल लॉट में ट्रेड कर रहे हो तो ये ऑटोमेटिकली ट्वेंटी फाइव इंटू मल्टीपल क्वांटिटी ये हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो बेसिकली ये हमने इसलिए यूज किया है कि सपोज एक सेकंड पहले इसको मैं सबमिट करता हूँ। ओके, सपोज आपका सेट नंबर टू में कॉल की साइड में ट्वेंटी परसेंट प्राइस ऊपर गया, आपकी एंट्री भी हो गई और उसका एग्जिट भी हो गया। जब भी स्टॉप लॉस हिट हुआ या टारगेट हिट हुआ तो एग्जिट हो गया। एग्जिट होने के बाद जब ये सेट नंबर टू दोबारा से एंट्री की कंडीशन में जाएगा चेक करने, तो यहाँ पे आ, ये तीनों कंडीशन चेक होनी चाहिए, राइट। फर्स्ट कंडीशन है टाइम ग्रेटर देन 940, तो ये सेटिस्फाइड हो जाएगा बिकॉज उस टाइम आपका टाइम जो है 940 से ऊपर ही चल रहा होगा। ओके, और प्राइस अपने एंट्री प्राइस से 20% ऊपर होना चाहिए, ये भी सपोज मान लो सब सेटिस्फाइड हो गया, ये भी कंडीशन मैच हो गया। तो थर्ड कंडीशन हमने इसलिए डाला है कि यहाँ पे पोजीशन डिटेल इक्वल टू 25 डाला है। इट मीन्स कि हमें अभी तक सिर्फ हमने एक ही एंट्री की है। अगर हमारा एक बार एंट्री हो चुका है, सपोज हमने 940 पे एक बार कॉल बाई किया था, उसके बाद बाद में हो सकता है जब भी एंट्री मिली उस टाइम भी कॉल बाई किया, तो पोजीशन डिटेल यहाँ पे 25 नहीं रहेगा, वो 50 हो जाएगा, क्योंकि दो बार आपने कॉल बाई किया है तो वो 25 प्लस 25 50 हो जाएगा। और 50 हो गया, इसमें इट मीन्स इसकी एंट्री नहीं होगी, ये कंडीशन सेटिस्फाइड ही नहीं होगा, बिकॉज हमने यहाँ पे ओनली 25 जब भी होगा क्वांटिटी तभी हमें ट्रेड लेना है, अदरवाइज नहीं लेना है। तो ये हमारा एक्चुअली में प्रोटेक्शन दे रहा है कि हमें एक ही ट्रेड लेना है कॉल साइड में, राइट। तो इसलिए हमने यहाँ पे पोजीशन डिटेल क्वांटिटी 25 के इक्वल में रखा है, तो इसके थ्रू हमारा कोई नेक्स्ट ट्रेड नहीं होगा कॉल की साइड में। तो ये हमारी एंट्री की कंडीशन होगी कॉल साइड में। अब यहाँ पे चलिए कॉल को बाय करते हैं, ऐड करेंगे N F O call, okay, underline में banknifty. और अब यहाँ पे हमें सेम स्ट्राइक को बाय करना है जो हमने सेलेक्ट करके रखा था 940 पे। ओके, तो उसके लिए हमें फार्मूला बिल्डर में जाना है और यहाँ पे हम ट्रेडेड इंस्ट्रूमेंट कीवर्ड का यूज करेंगे और यहाँ पे कंडीशन टाइप में एंट्री फील्ड में अब हमें यहाँ पे स्ट्राइक फाइंड करना है, कौन सी स्ट्राइक में हमें एंट्री करनी है। तो एंट्री हमें सेम स्ट्राइक में करनी है जिसमें हमने 940 पे एक ट्रेड लिया था। ओके, तो सेम स्ट्राइक को सिलेक्ट करने के लिए हम यहाँ पे फील्ड में स्ट्राइक सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे अंडरलाइन सेलेक्ट करेंगे। और क्योंकि हमने एंट्री किया था सेट नंबर वन में, कंडीशन नंबर वन में और कॉल लेग नंबर वन में ऐड किया है, तो यहाँ पे वन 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 आ जाएगा और इसको ओके कर देंगे। तो अब हमें इससे उस स्ट्राइक की वैल्यू मिल रही है, तो हमारी एंट्री सेम स्ट्राइक में होगी, सेम स्ट्राइक का यहाँ पे कॉल बाय हो जाएगा। तो चलिए इसको ऐड कर लेते हैं यहाँ से। और अब हम सपोज हमारा यहाँ पे एंट्री हो चुका है, अब हमने इसमें टारगेट और स्टॉप लॉस अप्लाई करना है। तो एग्जिट की कंडीशन में हम टारगेट और स्टॉप लॉस ऐड कर देते हैं जल्दी से। तो अब हम यहाँ पे टारगेट स्टॉप लॉस सिंपल आपको पता ही होगा, अगर आप पिछली वीडियोस देखे हैं तो यहाँ पे हम सिंपली एल टी पी चेक करेंगे पहले और ट्रेडेड इंस्ट्रूमेंट नेम में हम अब यहाँ पे सेट नंबर टू का जो भी प्राइस होगा उसको पहले सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से, set number two, condition number one, leg number one, क्योंकि यहाँ पे एक ही लेग है।
ओके, तो इसके थ्रू हमें सेट नंबर टू में जो भी हमारी एंट्री हुई है उसका लास्ट ट्रेडेड प्राइस मिल रहा है। और चलिए पहले इसमें हम टारगेट लगाते हैं। Okay, L T P is greater than, और एंट्री प्राइस भी अब हमें चेक करना पड़ेगा टारगेट या स्टॉप लॉस लगाने के लिए, तो उसके लिए ट्रेडेड इंस्ट्रूमेंट कीवर्ड का यूज करेंगे। और कंडीशन टाइप में एंट्री, फील्ड में प्राइस और यहाँ पे अंडरलाइंग, और set number two, condition number one, leg number one. इससे हमें सेट नंबर टू का एंट्री प्राइस मिल जाएगा। सपोज एंट्री हो हुआ होगा या तो 121, 122 लाइक this. Okay, तो अब हमें जो टारगेट लगाना है वो थर्टी परसेंट का टारगेट लगाना है। अगर आपको मैं कंडीशन यहाँ पे दिखाऊं तो यहाँ पे हमारे थर्टी परसेंट का टारगेट लगाना है और ट्वेंटी परसेंट का स्टॉप लॉस लगाना है। तो थर्टी परसेंट का टारगेट लगाने के लिए सिंपली हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे वन पॉइंट थ्री से। ओके, तो सिंपली जो भी हमारा एंट्री प्राइस है उसको हमने 1.3 से मल्टीप्लाई किया एंड हम चेक कर रहे हैं अगर लास्ट ट्रेडेड प्राइस उस प्राइस से ऊपर जाता है तो एग्जिट हो जाएगा। फॉर एग्जांपल सपोज हमारी एंट्री हुई 121 में, ओके, इन टू इसको हमने कर दिया 1.3, तो 157 का हमारा यहाँ पे टारगेट बन जाएगा। तो जब भी एल टी पी 157 को क्रॉस करेगा कॉल का एल टी पी, तो हमारा यहाँ पे टारगेट हिट हो जाएगा। सेम उसी तरह से हम यहाँ पे पुट की सॉरी स्टॉप लॉस की कंडीशन ऐड कर देते हैं। यहाँ पे ऊपर और सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। एल टी पी यहाँ से हमने पेस्ट कर लिया और इसको अब हम साइन लेस देन डालेंगे। ओके, ट्रेडेड इंस्ट्रूमेंट कीवर्ड का हम यहाँ से यूज करेंगे, कॉपी करके पेस्ट कर लिया हमने। ओके, उसके बाद इसको कॉपी करते हैं, इसको कॉपी करके पेस्ट करते हैं। अब यहाँ पे नंबर हम यहाँ पे अब हमें यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट का स्टॉप लॉस लगाना है, तो हम इसको ज़ीरो पॉइंट एट से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा ट्वेंटी परसेंट का स्टॉप लॉस लग जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, सपोज वन ट्वेंटी वन में हमारी एंट्री हुई है, इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया ज़ीरो पॉइंट एट, ओके, तो ninety six point eight rupees हमारा स्टॉप लॉस प्राइस आ जाएगा। तो जब भी प्राइस 96.8 के नीचे आएगा तो हमारा यहाँ पे पोजीशन ये एग्जिट हो जाएगा कॉल वाली साइड में। ओके, तो ये हमने स्टॉप लॉस लगा दिया, ये टारगेट लगा दिया, ऊपर हमने और सेलेक्ट कर दिया, दोनों में से जो भी पहले टच हो जाएगा तो हमारी ये पोजीशन कॉल वाली एग्जिट हो जाएगी। ठीक है, तो इस कॉल के लिए हमने अपना डिफाइन कर दिया। Let's put के लिए हम अब एक और सेट ऐड करते हैं यहाँ पे, और सेम अब यहाँ से हम कॉपी पेस्ट कर लेंगे। यहाँ से कंडीशन को पहले कॉपी करेंगे, इसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे और इसमें कुछ एडिट कर देंगे। तो first condition time greater than nine forty ये सेम रहेगा। ओके, अब यहाँ पे हमें लेग नंबर चेंज करना पड़ेगा क्योंकि अब हम पुट के लिए डिफाइन कर रहे हैं कंडीशन, और पुट को जो हमने ट्रेड किया था वो किया था सेट नंबर वन के एंट्री कंडीशन नंबर वन में और लेग नंबर टू में। ओके, लेग नंबर वन में हमने कॉल किया था, लेग नंबर टू में पुट को ट्रेड किया था। तो अब हम लेग नंबर टू के लिए सारी कंडीशन यहाँ पे सेट नंबर थ्री में ऐड करेंगे। तो अब यहाँ पे ट्रेडेड इंस्ट्रूमेंट नेम में सारा set number one, condition number one, leg number two हो जाएगा, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। तो यहाँ पे हम सारी जगह वैल्यू चेंज कर देते हैं, लेग नंबर टू ओके, नाउ अब पोजीशन डिटेल में हमने ये कॉल को चेक किया था सेट नंबर टू में, सेट नंबर थ्री हम पुट के लिए क्रिएट कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम कॉल की जगह पुट कर लेंगे। और ओके, पूरी स्ट्रेटजी में जो भी हमने पुट बाई किया है उसकी क्वांटिटी हम यहाँ से चेक हो रहा है इस पोजीशन डिटेल के थ्रू। और हमने यहाँ पे कंडीशन डाल दिया पुट हमारा जो बाइंग क्वांटिटी वो ओनली 25 होना चाहिए तभी ये ट्रेड एग्जीक्यूट होगा। अगर 25 से ज़्यादा है तो ये सेट नंबर थ्री एग्जीक्यूट नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमारी कंडीशन ओके हो चुकी है, इसको सबमिट करेंगे एंड यहाँ पे पोजीशन ऐड करेंगे। यहाँ पे हमने पुट को बाय करना है तो पुट को बाय कर लेते हैं। ओके, अब हमें सेम स्ट्राइक को बाय करना है जो हमने 940 पे ट्रेड किया था, तो उसके लिए ट्रेडेड इंस्ट्रूमेंट कीवर्ड का यूज करेंगे। यहाँ पे स्ट्राइक सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे underline and one one and two, क्योंकि टू इस लेग नंबर टू में हमने पुट को बाय किया था, तो इसको हम यहाँ पे ओके कर देंगे। तो ये हमारा पुट का पोजीशन यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब हम इसमें स्टॉप लॉस और टारगेट अप्लाई करेंगे, तो इसको हम यहाँ से कॉपी करके सेट नंबर टू से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करेंगे। एंड अब इसमें हम थोड़ा सा एडिट कर लेते हैं। एडिट हमें क्या करना है, अब यहाँ पे हमें सेट नंबर थ्री में हम सारा क्रिएट कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम सिंपली सेट नंबर टू की जगह सेट नंबर थ्री कर देंगे, बाकी सारी चीज़ें सेम रहेगी। तो आपका स्टॉप लॉस एंड टारगेट यहाँ पे डिफाइन हो जाएगा। तो यहाँ पे हम सेट नंबर थ्री हम चेंज कर देते हैं सभी जगह पे। ओके, तो ये सारी कंडीशन में हमने set number three and one one कर दिया है। टारगेट हमारा सेम है 1.3 यानी 30 परसेंट का टारगेट एंड 20 परसेंट का स्टॉप लॉस। इसको सबमिट करेंगे। ओके, तो ये हमारा क्रिएट हो चुका है स्ट्रेटेजी। यहाँ पे 940 पे सबसे पहले हमने कॉल एंड पुट को बाय किया, एटीएम कॉल पुट को, एंड तुरंत उसको एग्जिट भी कर दिया। उसके बाद हम यहाँ पे सेट नंबर टू के थ्रू चेक कर रहे हैं कि कॉल का प्राइस 20 परसेंट ऊपर जाएगा, तो हमने उस कॉल को बाय किया एंड उसको फिर target and stop loss thirty percent twenty percent का लगा के उसको भी हम एग्जिट कर देंगे। ओके, एंड दोबारा से कोई कॉल में एंट्री नहीं होगी because यहाँ पे हमने पोजीशन डिटेल ऐड कर दिया है। Buying quantity of call is equal to twenty five, only then we are going to enter in call side. Okay, so ये हो गया कॉल की साइड में एंड ये हो गया पुट की साइड में। जब भी पुट का प्राइस ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज कर जाएगा तो हम पुट में भी बाय कर लेंगे एंड फिर उसमें टारगेट स्टॉप लॉस लगा के उसको एग्जिट करेंगे। और लास्ट सपोज आपका ट्रेड चलता रह रह, रह गया, उसमें टारगेट भी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, स्टॉप और स्टॉप लॉस भी नहीं हिट, हिट हुआ, तो हम फाइनल एग्जिट के लिए यहाँ पे यूनिवर्सल एग्जिट में एक टाइमिंग डाल देते हैं कि अगर कोई ट्रेड हमारा रनिंग रह गया तो उसको हम फाइनली थ्री फिफ्टीन पे एग्जिट कर देंगे।
तो थ्री फिफ्टीन, तो ये हो गई हमारी यूनिवर्सल एग्जिट की कंडीशन। अब एडवांस सेटिंग में जल्दी से देख लेते हैं, यहाँ पे मार्केट प्राइस पे इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके, और रीएक्टिवेशन टाइमिंग यहाँ पे लेट्स से बारह घंटे का डाल देते हैं। सपोज थ्री फिफ्टीन पे आपका यूनिवर्सल एग्जिट हुआ, उसके बारह घंटे बाद ऑटोमेटिकली स्ट्रैटेजी रीएक्टिवेट हो जाएगी। नेक्स्ट डे आपका फिर से ट्रेड स्टार्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। कंडीशन चेकिंग कंटिन्यूसली रखेंगे। कैपिटल रिक्वायरमेंट अगर आप option buying में ट्रेड कर रहे हो और यहाँ पे कैपिटल रिक्वायरमेंट कम रहेगा कॉल एंड पुट के लिए, सपोज आप यहाँ पे अगर फिफ्टीन या ट्वेंटी थाउजेंड भी अगर हम मान के चलते हैं तो इसमें आपका एक लॉट से ट्रेड हो जाएगा। Okay, condition check start timing let's say one minute and one minute का रखते हैं, start timing and end timing. Okay, तो ये सारी कंडीशन अपनी क्रिएट हो चुकी है। Let's create this strategy. Okay, तो ये स्ट्रैटेजी अपनी क्रिएट हो चुकी है। अब इसको अगर आपको डिप्लॉय करना है, इसको एक सेकंड पहले अगर हम इस, मैं इसको दिखाऊं माई स्ट्रेटजीज़ में जाके, तो ये हमारी स्ट्रेटजी यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है। अब अगर आपको इसको टेस्टिंग करना है, इसमें कैसा परफॉर्मेंस चल रहा है क्या नहीं है, उसको आप सिंपली डिप्लॉय पे जाइए। यहाँ पे आपको कितनी क्वांटिटी से ट्रेड करना है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। एक लॉट से करना है तो वन एक्स, ओके, तो जितने लॉट से भी करना है। और यहाँ पे पेपर ट्रेडिंग में पहले किसी भी स्ट्रेटजी को जब हम क्रिएट करते हैं उसको पहले पेपर ट्रेडिंग में चेक करते हैं वो सही से सारी कंडीशन हमारी एग्जीक्यूट हो रही है या नहीं हो रही है। तो जब सब कुछ सही से रन होने लग जाता है पेपर ट्रेडिंग में, तब उसको लाइव पे ट्रेड किया जाता है। तो चलिए इसको सबसे पहले हम पेपर ट्रेडिंग में डिप्लॉय करते हैं। अगर पेपर ट्रेडिंग में इसको टेस्टिंग करना है, इसको सिंपली डिप्लॉय करेंगे। तो अगर गो टू डिप्लॉयड में जाएंगे तो ये पेपर ट्रेड में डिप्लॉय हो चुका है। एक सेकेंड मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे लास्ट में। ओके, तो ये जो है वेट एंड ट्रेड जो हमने अभी क्रिएट किया है, ये अभी यहाँ पे पेपर ट्रेड में डिप्लॉय हो चुका है। और मंडे से अभी लास्ट अभी वीकेंड में छुट्टियाँ हैं, मंडे से जब भी नाइन फोर्टी होगा तो यहाँ पे ट्रेड स्टार्ट हो जाएगा। ओके, तो ये तो हो गया कि option buying के लिए। अब इसमें थोड़ा सा आप कुछ मॉडिफिकेशन वगैरह, जैसे आपको अगर इसमें आ, आ, कुछ चेंजेस करना है तो वो आप किस तरह से कर सकते हो, मैं थोड़ा सा आपको वो बता देता हूँ। चलिए यहाँ से चलते हैं एडिट में। ओके, तो सपोज आपको 940 पे नहीं, आपको किसी और टाइमिंग पे आपका जो भी एटीएम का प्राइस है उसको चेक करना है, तो उसके लिए आप टाइमिंग यहाँ पे चेंज कर सकते हो। 940 की जगह कुछ और टाइम रख सकते हो। हो सकता है आपको ग्यारह बजे, बारह बजे या एक बजे का टाइमिंग सेट करना है, तो यहाँ पे आप टाइमिंग चेंज कर दोगे तो आपका उस टाइम पे एक स्ट्रैडल क्रिएट हो, स्ट्रैडल बाय होगा और मतलब एग्जिट हो जाएगा। उसके बाद आपका जो भी ट्रेड बनेगा तो आगे ट्रेड लगेगा। तो यहाँ पे टाइमिंग चेंज कर देना है नाइन फोर्टी, यहाँ पे भी टाइमिंग चेंज होगा, यहाँ पे भी टाइमिंग चेंज होगा, सेट नंबर टू में भी होगा और सेट नंबर थ्री की एंट्री कंडीशन में भी होगा। तो इस तरह से आप अपना टाइमिंग को यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो। ओके, सेकंड चीज़, सपोज आपको स्ट्रेडल में नहीं ट्रेड करना है, स्ट्रैंगल में करना है तो उसको आप कैसे करोगे। स्ट्रैंगल में करने के लिए आप सिंपली जो सेट नंबर वन है, इसकी जो एंट्री कंडीशन है, इसमें जो पोजीशन हमने ऐड किया है ये अभी स्ट्रैडल के लिए ऐड किया है, मतलब करंट एटीएम हमारा कॉल एंड पुट बाय हो रहा है। तो अब इसमें आप अगर आपको स्ट्रैंगल में करना है तो यहाँ पे आप सिंपली सपोज कॉल आपको 500 डिस्टेंस के स्ट्रैंगल में ट्रेड करना है तो सिंपली आप यहाँ पे प्लस कर देंगे एंड यहाँ पे नंबर 500 डाल देंगे। तो अब आपका जो कॉल बाय होगा वो एटीएम से 500 डिस्टेंस का बाय होगा, ठीक है। इसको अपडेट कर देते हैं। इसी तरह से पुट में 500 डाउन का आपको पुट बाय करना है तो यहाँ पे माइनस सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे नंबर 500 डाल देंगे तो ये 500 डाउन का पुट बाय होगा यहाँ से, ठीक है। ओके, तो ये हो गया स्ट्रैंगल के लिए। ये हमने 500 पॉइंट्स का स्ट्रैंगल बाय किया एंड उसके बाद उसमें हम प्राइस चेक कर रहे हैं। बाकी कंडीशन सेम रहेगी, बाकी आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है सेट नंबर टू एंड थ्री में। ओके, सिर्फ यहाँ पे आपको कॉल एंड पुट में प्लस और माइनस कर देना है। तो ये हो गया स्ट्रैंगल के लिए। ओके, चलिए इसको अभी फ़िलहाल मैं हटा देता हूँ। तो इस तरह से आप इसमें अपने अपने हिसाब से कुछ मॉडिफिकेशंस कर सकते हो, आप टेस्टिंग कर सकते हो, जो भी आपको सूटेबल लगे उसके अकॉर्डिंग आप ट्रेड कर सकते हो। अब एक और चीज़ है कि सपोज आपको बाइंग नहीं, ऑप्शन सेलिंग में काम करना है, उसके लिए आप कैसे कर सकते हो। चलिए मैं इसी को एक बार थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि सपोज मुझे नाइन फोर्टी पे प्राइस चेक करना है एटीएम स्ट्रेडल का, उसके बाद उसका प्राइस जब भी इंक्रीज होता है तो हमें ऑप्शन को सेल करना है, उसके लिए क्या करना है। तो 940 पे सिंपली हमने एटीएम स्ट्रेडल को यहाँ से बाय किया, उसको तुरंत एग्जिट भी कर दिया एंड सपोज उसका प्राइस इंक्रीज हो रहा है 20% से, तो सेट नंबर टू में जहाँ पे हमने बाइंग किया है इसको जस्ट हम सेल कर देंगे। ओके, तो सेम स्ट्राइक हमारा यहाँ से सेल हो जाएगा। इसको चलिए मैं अपडेट करता हूँ। तो सेम स्ट्राइक अब यहाँ से सेल हो गया। और जब भी आप सेल करते हो तो आपका जो सेल में क्या हुआ, जब जो भी आपने प्राइस पे सेल किया उससे जब प्राइस नीचे आएगा तब आपका प्रॉफिट होगा, राइट। तो यहाँ पे आपको थोड़ा साइन चेंज करना पड़ेगा। सपोज मेरे को हंड्रेड रुपीज़ में मैंने ऑप्शन को सेल किया है, अब वहाँ पे मुझे थर्टी परसेंट का टारगेट लगाना है, तो मैं क्या करूँगा, सपोज यहाँ पे जैसे ये टारगेट है तो यहाँ पे टारगेट के लिए हम अगर थर्टी परसेंट का टारगेट लगाएंगे तो उसके लिए हम इसको ज़ीरो पॉइंट सेवन कर देंगे, ठीक है। ये हो जाएगा, ये कंडीशन टारगेट के लिए हो जाएगा। और सपोज ट्वेंटी परसेंट का स्टॉप लॉस लगाना है तो इसको अब मैं वन पॉइंट टू कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ से चेक हो जाएगा if L T P of price is greater than entry price into one point two, यानी सौ में एंट्री किया है, अगर वो वन ट्वेंटी चला गया तो वो हमारा स्टॉप लॉस की तरह काम करेगा, ये फर्स्ट कंडीशन जो है। और ये जो सेकंड कंडीशन है ये टारगेट के लिए काम करेगा, इसको हमने जीरो पॉइंट सेवन से मल्टीप्लाई किया है, राइट। तो इस तरह से आप ऑप्शन सेलिंग भी कर सकते हो।
तो ये छोटे मोटे चेंजेस है, इसको आप अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हो, उसके बाद आप इसमें ट्रेड कर सकते हो, जैसा भी आपको सूटेबल लगे। मैंने आपको एक मेथड बताया है, इस तरह से क्रिएट किया जाता है। बाकी इसमें आपको जो भी मॉडिफिकेशंस करना है वो आप अपने हिसाब से कर सकते हो, ठीक है। तो ये अपनी स्ट्रैटेजी क्रिएट हो चुकी है, इसको अगर आपको बैक टेस्ट करना है आप इसमें बैक टेस्ट वगैरह भी कर सकते हो, ठीक है, सारे ऑप्शंस होते हैं। ओके, तो इसको अभी हमने पेपर ट्रेड पर डिप्लॉय कर दिया है। लेट्स से किस तरह से इसमें क्या प्रॉफिट या लॉस होता है, नेक्स्ट वीडियो में हो सका तो मैं आपको इसका पेपर ट्रेडिंग का रिजल्ट भी आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो आई होप आपको वीडियो इसमें ये एक जो मेथड है अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई क्वेश्चंस हो तो आप मुझे telegram पे मैसेज कर सकते हैं, ये मेरी telegram आईडी है या फिर ये ट्विटर आईडी है, इस पर भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो आई होप आपको स्ट्रेटजी क्लियर हो गई होगी। एंड uh, किसी को अगर इसका टेम्पलेट चाहिए जो अभी हमने बनाया है, तो जिनका अकाउंट अगर अपने referral link के थ्रू खुला हुआ है tradetron का, तो आप मुझे telegram पे मैसेज करें तो इसका मैं आपको कॉपी सेंड कर दूंगा। ओके, तो referral link अगर आपको न्यू अकाउंट क्रिएट करना है तो आपको वीडियो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। एंड अगर आप उसके थ्रू अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको जो भी स्ट्रेटजी अपनी क्रिएट होती रहती है वो भी मिल जाया करेंगी, एंड आपको tradetron प्लान्स में 35% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ओके, तो thank you all of you, subscribe this channel and support this channel. मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट किसी लर्निंग वीडियो में। Take care, bye bye.